हेलो नमस्कार दोस्तों, आप सभी का आपके अपने YouTube channel RS study point में स्वागत है। और दोस्तों मैं हूं आर एस सर। मैं आज आपको पढ़ाऊंगा पीसीएमबी ट्वेल्थ कक्षा बारह PCMB unit number six organic chemistry नाम है कार्बनिक रसायन। इससे पहले मैं आपको पहले पिछली वीडियो में ओटी पढ़ा चुका हूं, क्योंकि इस इकाई से ऑब्जेक्ट टाइप प्रश्न ही पूछे जाएंगे तीन नंबर के वो भी। तो मैंने फिर भी इसके बाद भी कुछ मैं आपके लिए क्वेश्चन लेके आया हूँ, इसमें से भी ऑब्जेक्ट टाइप क्वेश्चन बन सकते हैं, तो इसे भी आप एक बार पढ़ लीजिए। वैसे मैंने जो ओटी कराई है पंद्रह बीस ओटी हैं, उनको आप पढ़ने से ही आपको तीन नंबर की ओटी उन्हीं में से हंड्रेड परसेंट मिल जाएंगी। तो चलो आगे बढ़ते हैं और अपन आए क्वेश्चन की तरफ चलते हैं। तो चलिए इसमें पहला प्रश्न है,
कंप्लेंट लिखना आपकी ड्यूटी है। मैं मानता हूं कि मेरी बेटी घमंडी और
कार्बनिक रसायन किसे कहते हैं, इसका महत्व लिखिए। कार्बनिक रसायन किसे कहते हैं, इसका महत्व लिखिए। तो इसे देखते हैं कि विज्ञान की वह शाखा जिसके अंतर्गत कार्बन तथा उसके व्युत्पन्नों का अध्ययन किया जाता है उसे कार्बनिक रसायन कहते हैं। विज्ञान की वह शाखा जिसके अंतर्गत कार्बन तथा उसके व्युत्पन्नों का अध्ययन किया जाता है उसे कार्बनिक रसायन कहते हैं। इसके बाद कार्बन रसायन का महत्व है,
मेरा बेटा तुम्हारे कब्जे में है।
importance of importance of carbonic organic chemistry, कार्बनिक रसायन का महत्व।
जरा बेटा लेकर आओ और अपनी बीवी को
इसमें
लेकिन चालाक बनने की कोशिश मत करना।
पहला पॉइंट है, शक्कर, दूध, फल आदि सभी कार्बनिक पदार्थ होते हैं। शक्कर, दूध, फल आदि सभी कार्बनिक पदार्थ होते हैं जिनके पोषक तत्वों से हमें ऊर्जा प्राप्त होती है। इनसे पोषक तत्वों से हमें क्या प्राप्त होती है? ऊर्जा। पॉइंट नंबर दो,
पति पत्नी का बंधन सांसों के बंधन से भी ज्यादा मजबूत है।
नंबर दो है सूती, ऊनी, रेशमी, सिल्क आदि सभी कार्बनिक पदार्थ होते हैं जिनका उपयोग कपड़ों के रूप में किया जाता है। किसके रूप में किया जाता है? जिनका उपयोग कपड़ों के रूप में। पॉइंट नंबर तीन, पेट्रोल, डीजल, कोयला, पेट्रोल है, डीजल है, कोयला, केरोसिन है, ये सभी क्या होते हैं? कार्बनिक पदार्थ होते हैं। इनका उपयोग ईंधन के रूप में किया जाता है, जैसे वाहनों में इनका उपयोग किया जाता है, ठीक है ना।
मैं जानता हूं अर्जुन, ये तुम्हारी हरकत है।
पॉइंट अगला,
हो सामने आ जाओ।
हार्मोन तथा विटामिन, हार्मोन तथा विटामिन कार्बनिक यौगिक हैं जो हमारे लिए आवश्यक होते हैं, जो हमारे लिए आवश्यक होते हैं। पॉइंट फाइव, एल्कोहल तथा एल्कोहल एक कार्बनिक यौगिक है जिसका उपयोग शराब के रूप में किया जाता है। किसके रूप में करते हैं? शराब के रूप में। अगला प्रश्न है, कार्बनिक यौगिकों का वर्गीकरण, कार्बनिक यौगिकों के स्रोत लिखिए। कार्बनिक यौगिकों के स्रोत अर्थात कार्बनिक यौगिक होते हैं जो हमें कहाँ कहाँ से प्राप्त होते हैं, इसके बारे में पढ़ेंगे। तो कार्बनिक यौगिकों के स्रोत निम्नलिखित हैं। नंबर एक है वनस्पति जगत। कहाँ से? वनस्पति जगत। गन्ना, शक्कर, वनस्पति तेल, रबर आदि वनस्पति से प्राप्त होते हैं, इसलिए इसे वनस्पति जगत कहा जाता है। गन्ना है, शक्कर है, तेल है, सोयाबीन, सरसों का तेल कहाँ से हमको प्राप्त होते हैं? वनस्पति से, इसलिए इसे, इस जगत को क्या कहते हैं? वनस्पति जगत कहते हैं। क्या कहते हैं इस जगत को? वनस्पति जगत।
पॉइंट नंबर दो, प्राणी जगत। दूध जांतव का तेल होता है, वसा है, प्रोटीन है, यूरिया खाद होता है आदि हमको जीव जंतुओं से प्राप्त होता है, जीव जंतुओं से प्राप्त होता है ये, इसलिए इसे प्राणी जगत कहा जाता है। नंबर तीन है खनिज स्रोत। भूगर्भ मतलब धरती से प्राप्त, जैसे पेट्रोल मिलती है हमको, खनिज पदार्थ मिलते हैं, कोयला है, पेट्रोलियम है आदि भूगर्भ से प्राप्त होते हैं,
इसलिए इन्हें खनिज स्रोत भी कहा जाता है।
जैसे आपने पढ़ा होगा जीवाश्म ईंधन होते हैं जो हमको लाखों करोड़ों वर्ष पहले ज़मीन में दब जाने से बने थे। जीव जंतुओं, पेड़ पौधे जो सड़ गल के अंदर चले गए थे, उन्हीं से हमें जीवाश्म ईंधन प्राप्त हुए थे। इसके बाद अपना पॉइंट है किण्वन। क्या होता है? किण्वन। तो किण्वन क्या है कि एंजाइम तथा जीवाणुओं की सहायता से किण्वन क्रिया द्वारा एल्कोहल और सिरका बनाया जाता है। एंजाइम तथा जीवाणुओं के द्वारा किण्वन की क्रिया द्वारा एल्कोहल सिरका बनाया जाता है।
प्रश्न नंबर फोर, किसी पदार्थ का अणुभार, किसी पदार्थ का अणुभार ज्ञात करने के लिए किन किन बातों का ध्यान रखना चाहिए? तो नंबर एक है, किसी पदार्थ का, किसी पदार्थ का अणुभार ज्ञात करने के लिए निम्नलिखित बातों का ध्यान रखना चाहिए। नंबर एक है, पदार्थ का भारात्मक संगठन। क्या है? पदार्थ का भारात्मक संगठन। नंबर दो, पदार्थ के अवयवी तत्वों के परमाणु भार। नंबर तीन, पदार्थ का अणुभार। इनको ज्ञात करने के लिए इन चीज़ों की ध्यान रखना चाहिए। पदार्थ का भारात्मक संगठन, पदार्थ के अवयवी तत्वों का अणुभार, पदार्थ का अणुभार।
अगर इसी में आपकी खुशी है तो मैं इस हादसे की निशानी को अपने साथ लेकर हमेशा के लिए आपकी ज़िंदगी से
इसके बाद आपका अगला प्रश्न है,
जो कुछ भी हो उसको मुझे अफसोस।
आईयूपीएसी नामकरण पद्धति से आप क्या समझते हैं, इसके नियम तथा कुछ यौगिकों का आईयूपीएसी नाम लिखिए। कार्बनिक पदार्थों की संख्या दिन प्रतिदिन, कार्बनिक पदार्थों की संख्या दिन प्रतिदिन बढ़ने के साथ साथ इनका नामकरण भी करना अति आवश्यक हो गया है।
सच्चाई होती
अतः इस समस्या को दूर करने के लिए सन उन्नीस सौ अट्ठावन में रसायनज्ञों द्वारा अंतर्राष्ट्रीय संघ द्वारा एक प्रणाली बनाई गई, जिसे आईयूपीएसी प्रणाली कहा जाता है। इसका पूरा नाम होता है international union of pure and applied chemistry. IUPAC का नाम पूरा नाम, आईयूपीएसी का पूरा नाम होता है
मैंने अग्नि को साक्षी मानकर
international union of pure applied chemistry.
कि सुहाग क्या होता है, पति पत्नी का रिश्ता क्या होता है।
इसके नियम होते हैं, आईयूपीएसी प्रणाली कुछ नियम है। तो नंबर एक पहला नियम है, यौगिकों का नामकरण करते समय कार्बन परमाणुओं की सबसे लंबी श्रृंखला को लिया जाता है। इनका नामकरण करते कार्बन परमाणु सबसे लंबी श्रृंखला को लिया जाता है। नंबर दो, इस श्रृंखला में कार्बन परमाणुओं के ऊपर एक से एक से दूसरे सिरे तक अरेबिक संख्या में लिख दिया जाता है और पार्श्व श्रृंखला को उसके स्थान की संख्या द्वारा प्रकट किया जाता है।
नंबर तीन, संख्या का क्रम उस स्थान से प्रारंभ किया जाता है कि संख्या का जो क्रम है उस स्थान से प्रारंभ किया जाता है जिस सिरे से पार्श्व श्रृंखला सबसे निकट होती है। पार्श्व श्रृंखला है वो सबसे निकट होती है, वहाँ से प्रारंभ किया जाता है। नंबर फोर, विभिन्न प्रतिस्थापियों के को उनके पूर्व संलग्नों के अक्षर के क्रम में लिखा जाता है। नंबर पाँच, मूल समूह के स्थान को अन्य प्रति स्थायी समूह के ऊपर वरीयता दी जाती है। कुछ आईयूपीएसी नाम है, जैसे एसिटिलीन का इथाइन, फॉर्मिक अम्ल, मेथनोइक अम्ल, एथिल एल्कोहल का एथेनॉल, एसीटोन का प्रोपेनॉन, एसिटाल्डिहाइड का एथेनॉल। इसके बाद सजातीय श्रेणी किसे कहते हैं, इसकी कोई चार विशेषताएं लिखिए। तो सजातीय श्रेणी क्या होती है? कार्बनिक यौगिकों का एक ऐसा समूह, कार्बनिक यौगिकों का एक ऐसा समूह जिसके प्रत्येक सदस्य में एक ही क्रियात्मक समूह पाया जाता है। कितना? एक ही क्रियात्मक समूह होता है तथा इन सभी यौगिकों को बनाने की विधियां समान होती हैं। इन यौगिकों को बनाने की विधियां कैसी होती है? समान। सजातीय श्रेणी कहलाती है। इसकी कुछ विशेषता है सजातीय श्रेणी की। इस श्रेणी के सभी यौगिक, इस श्रेणी के सभी यौगिकों को एक सामान्य सूत्र द्वारा प्रदर्शित किया जाता है। नंबर दो, क्रियात्मक समूह समान होने के कारण श्रेणी के सभी यौगिकों के रासायनिक गुण लगभग एक समान होते हैं। नंबर तीन, सजातीय श्रेणी के सभी यौगिक सामान्य विधियों द्वारा बनाए जाते हैं। इसके बाद प्रश्न है, एक कार्बनिक यौगिक में 66.7% कार्बन तथा 7.4% हाइड्रोजन होता है तथा नाइट्रोजन 25.90% यौगिकों के सरलतम सूत्र मूलानुपाती सूत्र की गणना कीजिए। इतना इतना होता है तो इसकी सरलतम सूत्र और मूलानुपाती सूत्र अपन को निकालना है। तो इसके प्यारे विद्यार्थियों से ध्यानपूर्वक समझिए क्योंकि इंपॉर्टेंट प्रश्न होने वाला है और इसमें से ऐसे देके ओटी भी पूछी जा सकती है इस, इस क्वेश्चन में से। तो आपको मैं बताने जा रहा हूँ कि सबसे पहले इसमें तत्व है, तत्व
तत्व हैं तो तत्व प्रतिशतता और परमाणु भार, आपेक्षिक संख्या और परमाणुओं की सरलतम अनुपात। ए ऑप्शन कॉलम है इसमें, तो कार्बन है, कार्बन कार्बन की प्रतिशत मात्रा कितनी है? Sixty six point seven percent, जो कि क्वेश्चन में दिया हुआ है। परमाणु भार इसका बारह है और इसका आपेक्षिक संख्या अपन ज्ञात करेंगे तो प्रतिशत, प्रतिशतता भागित बारह, तो मतलब छियासठ पॉइंट सेवन में परमाणु भार बारह है, उसको भाग देंगे तो five point five five six आएगा। छियासठ, छियासठ पॉइंट सेवन बारह का भाग देंगे तो इसमें कितना आ जाएगा? फाइव पॉइंट फाइव सिक्स। और
इस तरह किसी के बच्चे को रोशनी से लगा देते हैं।
परमाणुओं की सरलतम अनुपात, परमाणुओं का सरलतम अनुपात है इसमें कि
सचमुच प्यार करते तो हम उस बच्चा की
जब इसका आपेक्षिक संख्या हम भाग देंगे वन पॉइंट एट फाइव का, प्रत्येक संख्या हम वन पॉइंट एट फाइव का ही भाग देंगे तो इसका आया परमाणुओं का सरलतम अनुपात कितना हो गया? थ्री। इसके बाद हाइड्रोजन की प्रतिशत कितनी है? सेवन पॉइंट फोर क्वेश्चन में दी हुई है, परमाणु भार इसका एक होता है और सेवन पॉइंट फोर में एक का भाग देंगे तो सेवन पॉइंट फोर ही आएगा। इसमें सेवन पॉइंट फोर इसका भी मल्टी डिवाइडेशन वन पॉइंट एट फाइव से करेंगे जो पहले किया गया था, तो इसका डिवाइड करेंगे तो फोर आएगा। नाइट्रोजन प्रतिशत मात्रा है twenty five point nine percent, इसका परमाणु भार होता है फोर्टीन और ट्वेंटी फाइव पॉइंट नाइन में फोर्टीन की जब डिवाइडेशन करेंगे तो वन पॉइंट एट फाइव आएगा और one point eight five into भागित वन पॉइंट एट फाइव का डिवाइडेशन करेंगे तो वन आएगा। अब यहाँ पे देखते हैं यौगिकों का मूलानुपाती या सरलतम सूत्र, यौगिकों का मूलानुपाती या सरलतम सूत्र। तो जैसे यहाँ पे कार्बन उसमें था तो कार्बन वहाँ से ले लिया, कार्बन वहाँ से ले लिया, तो कार्बन इसमें परमाणु की सरलतम संख्या कितनी है? कार्बन तीन, तो तीन लिख दिया सी थ्री, और हाइड्रोजन की चार है तो एच फोर हो गया, नाइट्रोजन की एक है तो एक ही हो गया। तो इसका मूलानुपाती सूत्र निकल के आता है C three H four N, C C three H four N, ये इसका हो गया मूलानुपाती सूत्र। इसके बाद इसमें आपका अगला है, एक कार्बनिक यौगिक का मूलानुपाती सूत्र ज्ञात कीजिए जब एफ ई बराबर seven point seven seven point eight percent और ओ बराबर twenty two point two percent है। तो यौगिकों में एफ ई बराबर seven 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 point eight percent, O बराबर twenty two point two percent. इसके इसमें देखते हैं अपन, इसकी प्रतिशत मात्रा देख लेते हैं सबसे पहले कि प्रतिशत मात्रा है जो क्वेश्चन में दी हुई है सेवन पॉइंट एफ लोहे की F E iron seven seven point eight percent परमाणु भार होता है इसका फिफ्टी सिक्स। आपेक्षिक संख्या seven point seven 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 point eight में जब फाइव फिफ्टी सिक्स का भाग डिवाइडेशन करेंगे तो यहाँ पर कितना आएगा वन पॉइंट थ्री सिक्स, और जो पहले आया है उसका ही उसमें डिवाइड करेंगे तो one point three six three eight का वन पॉइंट थ्री एट में जब भाग देंगे तो कितना आएगा, एक आएगा, एक आएगा, एक। इसी प्रकार से वहाँ पर ऑक्सीजन है, ऑक्सीजन प्रतिशत मात्रा इसकी twenty two point two percent, परमाणु भार इसका सिक्सटीन होता है। इसका जब डिवाइडेशन करेंगे आपेक्षिक संख्या निकालें तो वन पॉइंट थ्री एट, जब इसका डिवाइड करेंगे तो वन पॉइंट थ्री एट में वन पॉइंट थ्री एट का भाग देंगे तो एक आएगा। यहाँ पर इसीलिए यहाँ पर इसका यह का मूलानुपाती सूत्र निकल के आता है एफ ई ओ। क्या है, एफ ई ओ इसका मूलानुपाती सूत्र है, एफ ई ओ इसका मूलानुपाती सूत्र होता है।